पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद से ही राज्य से हिंसा की खबरें आ रही हैं। ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी की जीत की घोषणा होते ही उस पर कानून व्यवस्था बिगाड़ने के आरोप लग रहे हैं, लेकिन इनमें से कई आरोप फर्जी खबर साबित हो रहे हैं। इंडिया टुडे के पत्रकार एब्रो बनर्जी का दावा है कि भाजपा अपने पश्चिम बंगाल के फेसबुक पेज पर उनकी तस्वीर लगाकर फर्जी खबर फैला रही है। पोस्ट में उनका नाम मानिक मोइत्रा बताकर लिखा गया है कि वो बंगाल चुनाव के बाद हुई हिंसा का शिकार हो गए थे। बनर्जी ने भाजपा पर तंज कसते हुए अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा, मैं एब्रो बनर्जी हूँ, जिंदा हूँ और स्वस्थ हूँ और मैं सीतलकुची से 1300 किलोमीटर दूर हूँ। BJP IT cell अब दावा कर रही है कि मैं मानिक मोइत्रा हूँ और सीतलकुची में मेरी मौत हुई है। कृपया इन फर्जी पोस्टों पर विश्वास ना करें और चिंता ना करें। मैं दोहराता हूँ, मैं अभी भी जीवित हूँ। भाजपा ने बुधवार को चुनाव के बाद हुई कथित हिंसा का एक वीडियो जारी किया था। इसी में इंडिया टुडे के पत्रकार को हिंसा का पीड़ित बताया गया था। इससे पहले भी भाजपा ने बंगाल हिंसा के नौ पीड़ितों के नाम जारी किए थे, जिसमें मानिक मोइत्रा का भी नाम था। हालाँकि तब उसकी पहचान नहीं हुई थी। भाजपा ने अब मानिक की पहचान की, वो भी फर्जी। भाजपा ने इस वीडियो को अपने पश्चिम बंगाल के फेसबुक पेज से हटा लिया है। गौर करने की बात है कि भाजपा शासित राज्यों में तो पत्रकारों को कथित तौर पर फेक न्यूज फैलाने के लिए गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब जब यही पार्टी खुद पत्रकार पर फेक न्यूज फैला रही है तो क्या उस पर कोई कार्रवाई होगी?